नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। अब तक हमने आत्मा के बाज में बारे में दोस्तों जो भी चीज़ें सीखने की कोशिश करी है, उसमें हमें यही पता चला है कि हम अपने जीवन में हमारी आत्मा हमारे लिए जो भी चीज़ों का चयन करती है, वैसे के वैसे हमारे जीवन में कुछ चीज़ें होती है। लेकिन बहुत बार दोस्तों हमारे खुद के जो बड़े बड़े मतलब फैसले हैं, बड़े बड़े जो डिसीजंस है, वो भी हमारे जीवन में हम क्या लेंगे उसके बारे में कभी कभी हमारे आत्मा को कुछ पता नहीं होता, क्योंकि इंसान आगे क्या एक्ट करेगा। जैसे मैंने मुझे किसी को एक इंसान को कुछ कहा कह, बात कहनी है तो वो किस तरीके से एक्ट करेगा, ये सारी चीज़ें जो है वो खुद मतलब कोई नहीं जान सकता। कैसे है दोस्तों कि मैं मतलब कहीं ना कहीं मुझे पता है कि मुझे उसको क्या कहना है, लेकिन वो किस तरीके से रिएक्शन करेगा, ऐसी जो चीज़ें हैं वो लिखी कभी कभी नहीं जाती। इसलिए दोस्तों आत्मा के लिहाज से अगर हम बात करें तो आज मुझे आपको कुछ ऐसी बातें बोलनी है कि जीवन को लेकर जो बड़े बड़े डिसीजन है वो थोड़े से आप सोच समझ कर लेना दोस्तों। हाँ, अगर हम वो अच्छा डिसीजन लेने की कोशिश कर रहे हैं और उसमें हमारे सामने दुख आता है या फिर हमारे साथ कुछ बुरा होता है तो बात छोड़ दो, वो सारी चीज़ें हमारे जीवन में वैसे ही लिखी थी। लेकिन बहुत बार हम कुछ ऐसे भी फैसले करते हैं कि जिसके वजह से हमारे सामने बहुत बार दुख आता है और जिसको मतलब बाद में हमें ही बहुत बार पछतावा होता है कि मैंने उस वक्त ऐसे क्यों किया था। तो इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा आप गंभीरता से लेना, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ। मैं आपको एक इंसान की कहानी मतलब बताता हूँ और उस कहानी से आपको आराम से पता चले जाएगा कि आखिर मैं आपसे क्या कहना चाहता हूँ। एक इंसान था और उसके पड़ोस में एक लड़की रहती थी और जब से मतलब ये छोटा था, मतलब तकरीबन बारह तेरह साल का, तब से वो लड़की उसको अच्छी लगती थी और वो लड़की भी उसको उसी नज़र से देखती थी। हाँ, बाद में वो धीरे धीरे बड़े हो गए और कभी कभार मतलब एकदम मतलब महीने में दो तीन मतलब एक दो बार ज़रा सी उनकी कुछ बात हुई नहीं हुई उतना ही, मतलब वो एक दूसरे को उस तरीके से नज़र से पसंद तो करते हैं लेकिन बात करने की हिम्मत दोनों भी दोनों में भी नहीं थी। बाद में दोस्तों ये लोग और भी बड़े हो गए, मतलब एक शादी की उम्र जो हम बोलते हैं वैसे वो बड़े हो गए और वो भी मतलब तभी भी उनका एक दूसरे के साथ कोई भी बात नहीं हुई। और धीरे धीरे दोस्तों लड़के के मन में यह आ रहा था कि मैं मेरे माता पिता से बोलता हूँ कि उसके लिए शादी की बात करे मेरी उससे, लेकिन वो इसलिए डर रहा था कि उसको ये लग रहा था कि अगर वो ना बोली तो। और बाद में जो लड़की थी दोस्तों उसके भी मन में सेम वैसे ही विचार कि उसने अगर ना बोला तो। और धीरे धीरे दोस्तों और भी चार मतलब साल कट गए, इसके घर वाले दोनों के शादी के लिए पीछे लग रहे हैं, लेकिन दोनों ने भी शादी मतलब नहीं बाद में करेंगे बाद में करेंगे ऐसे करके करके दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मतलब लेट हो गया और दोनों मतलब समझ नहीं पाए कि आखिर क्या। और ये भी शादी नहीं कर रहा क्यों? क्योंकि उसने शादी नहीं की और वो भी शादी इसलिए नहीं कर रही है क्योंकि इसने ही नहीं की और दोनों की दोस्तों हिम्मत नहीं हो रही एक दूसरे से बात करने की। किसी को ये बेवकूफ़ाना चीज़ लग सकती है क्योंकि आज हम थोड़े से मॉडर्न ज़माने में जी रहे हैं, आज लड़के ने भी नहीं पूछा फिर भी कभी कभी लड़की पूछती है, लेकिन ये थोड़े से पुराने समय की बात है, तकरीबन पचास साल पहले की ये बात है। तो इस तरीके से मैंने वो कहानी सुनी थी और एक सच्ची बात है दोस्तों। तो ऐसी बातें हुई दोस्तों, बाद में वो दोनों अनमेरिड रहे और आज ऐसी मतलब कहानी है कि वो दोनों एक दूसरे के सामने ही रहते हैं लेकिन एक दूसरे से वो बात नहीं करते।
और दोनों ही वैसे ही उनके मतलब एक कहीं ना कहीं अकेलेपन में वो जी रहे हैं दोस्तों। तो ये जो बात है दोस्तों, वो मैं आपको क्यों कह रहा हूँ, तो मुझे आपको ये मतलब समझाना है दोस्तों कि हमारे जीवन में जहाँ पर एक बड़ा हमें फ़ैसला लेना है, ऐसे वक्त में आप ऐसे लेट मत करना या फिर ऐसी चीज़ों में आप किसी का वेट करते मत रहना दोस्तों। मैं यहाँ पर यह महत्वपूर्ण बात मानता हूँ कि वो अपने माता पिता से कहते या फिर वो उस लड़की से डायरेक्टली जाके कुछ मतलब एक थोड़ा सा समय मांगकर वो पूछता कि मेरे दिल में कुछ ऐसा है, तुम्हारा जो भी जवाब है प्लीज़ मुझे दे देना, ऐसे वक्त में मैं हार जाऊँगा या फिर वो ना बोलेगी और मुझे बहुत दुखी लगेगा। ये बात मतलब मायने नहीं रखती। अगर वो ना भी बोलती तो ये आगे आगे मतलब बढ़ने की कोशिश करता। और हम उनको बेवकूफ़ भी नहीं कह सकते लोग दोस्तों, क्योंकि उनका एक दूसरे से मतलब एक बोलते ना एक बोलते ना एकदम प्योर उनका प्यार था। वो ये भी सोच रहे थे कि अगर मैंने शादी की तो अगर मतलब उसको क्या लगेगा। तो इस तरीके से दोनों ने भी शादी नहीं की, लेकिन दोनों ने अपना खुद का दोस्तों नुकसान कर दिया। और ये अमेरिका जैसा कोई मतलब भारत भारत ऐसे मतलब भारत में ऐसे लोग डायरेक्टली चलो शादी भी नहीं हुई हम एक दूसरे के साथ रहते हैं क्योंकि पूरी ज़िंदगी हमने एक दूसरे को कुछ नहीं बोला, तो वैसा फैसला भारत में किसी को लेना और एक गाँव में रह के लेना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो ये बात भी हमें माननी पड़ेगी। लेकिन मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि जहाँ पर ऐसे जो फैसले, अब कोई ये भी बोल सकता है कि उसने अपने जीवन में अकेलेपन को चूज़ किया था, हाँ उसने वैसे जीवन का चयन किया हो सकता है, नहीं ऐसे नहीं, लेकिन ये उसकी गलती भी समझी जाएगी। ये उसकी गलती मतलब वो लड़की उसको मिली नहीं, ये गलती नहीं, बल्कि उसने हिम्मत नहीं की, ये गलती दोस्तों। इसलिए जितना हो सके जहाँ पर आपका जो भी काम है वहाँ पर वो करने की कोशिश करना। समय दोस्तों जो गया हुआ समय है वो फिर से नहीं आएगा, जो सारी चीज़ें हैं वो कल हमें ही पछतावे में डालेंगी। इसलिए जितना हो सके समय पर आप थोड़ा सा वैसा कुछ कोशिश करना। हमेशा हम कुछ मतलब ऐसे गलत फैसले ले सकते हैं, हम किसी के दबाव में आकर या फिर नहीं मैंने मतलब मेरे साथ वैसा होता तो इसलिए मैंने ऐसे कुछ किया नहीं, मैंने मतलब कुछ बुरा होगा उस तरीके से कर ऐसे करम कदम उठाए। तो इन सारी चीज़ों से दोस्तों क्या होता है, इन सारी चीज़ों से ये होता है कि हम अपने जीवन में अच्छे से आगे नहीं बढ़ पाते। इन सारी चीज़ों की वजह से क्या होता है कि कल हमें इन सारी चीज़ों का बहुत ज़्यादा पछतावा होने लगता है। इसलिए आप ऐसा कुछ भी कदम मत उठाना। हमारा जो जीवन है उसमें हम जो भी फैसले लेते हैं हम सब के लिए बहुत ज़्यादा वो महत्वपूर्ण है। इसलिए आप ऐसा कोई भी फैसला ना लें जिससे आपको पछतावा हो। हाँ आप कोशिश करें और उस कोशिश में हार भी गए तो भी चलेगा। आप सोचिए अगर मतलब वो लड़की उसको पसंद भी नहीं करती, ऐसे हम दो पल के लिए मान लेते हैं, और इस लड़के ने अपने माता पिता को भेजता या फिर वो उसको खुद पूछता कि तुम तैयार हो क्या, अगर तुम तैयार हो तो कहना मैं अपने माता पिता से रिश्ता लेने के लेकर आप तुम्हें मतलब तुम्हें पूछने के लिए मतलब मैं उनको भेजता हूँ तुम्हारे घर के माता पिता को। लेकिन उस मतलब उसने यही सोचा कि उसने ना बोला, तो इस तरीके से हमें नहीं सोचना। अगर उसने ना भी बोला होता तो भी ये किसी और लड़की के साथ शादी करता, बाद में उस लड़की की भी किसी अच्छे लड़के के साथ शादी हो सकती थी। लेकिन दोनों ने कहीं ना कहीं गलतियाँ की। मैं बस ये शादी की या फिर प्रेम की बात नहीं कर रहा दोस्तों, हमारे जीवन में और भी बहुत बड़े बड़े फैसले होते हैं, तो उसको भी लेकर आप थोड़ा सा सोच कर समझ कर आगे बढ़ना, ऐसे होगा या फिर बुरा होगा इस तरीके से सोच के मत रहना। कल हो सकता है कि हमें मतलब हमारा मन बार बार खाते बैठे कि कहीं ना कहीं उस वक्त मैंने वो फैसला लेना चाहिए था। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ ऐसे जो बड़े डिसीजन है आप थोड़ा सा सोच समझ कर लेना। वो डिसीजन लेने के लिए आप एक दो दिन सोचना, लेकिन बहुत साल चले जाने के बाद समय चला जाएगा दोस्तों। इसलिए जितना हो सके अच्छे सोच समझ कर आप बड़े बड़े फैसले जो है वो जीवन के लेने की कोशिश करना दोस्तों।
तो दोस्तों, हम अपने अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने किसी अपने को खोया है और अगर आप किसी जेन्युइन भरोसेमंद थेरेपिस्ट की तलाश कर रहे जो आपके अपनों के संदेश आपको दे सके, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। हम जितना हो सके आपको किसी अच्छे थेरेपिस्ट के बारे में बताने की कोशिश करेंगे जो आपको बहुत ही अच्छे से संदेश दे और आप अपने जीवन में आगे बढ़ पाए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।